गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब? I hope आप सब अपने घरों में खुश होंगे। आज मैं आप लोगों को इंग्लिश में अपोजिट वर्ड्स बताऊंगी। अपोजिट वर्ड्स को हिंदी में विलोम शब्द या उल्टा शब्द कहते हैं। मैंने पहले भी आप लोगों को अपोजिट वर्ड्स बताया, आज मैं फिर से आप लोगों को अपोजिट वर्ड्स ही बताऊंगी। जैसे मैंने बताया था आप लोगों को, गुड का अपोजिट वर्ड क्या होगा? गुड का बैड, स्मॉल का बिग, इन का आउट, कम का गो। तो अब यहाँ देखिए मैं आप लोगों को बताती हूँ नंबर वन में क्या है, N E W new. New means नया, तो न्यू का अपोजिट मतलब उल्टा क्या होगा? ओल्ड। क्या होगा? Old. O L D old. New means नया। जैसे आप लोग की किताब, पापा आप लोगों का जब किताब लेकर आते हैं तो वो न्यू रह न्यू होती है, और जब वह किताब कुछ दिन हो जाती है तो वो ओल्ड हो जाती है, मतलब पुरानी हो जाती है। या आप लोगों की ड्रेस आती है तो वो शुरू में न्यू होती है और धीरे धीरे वो पहनते पहनते पुरानी हो जाती है, मतलब ओल्ड हो जाती है। तो न्यू का अपोजिट क्या हो जाएगा? ओल्ड, और ओल्ड का न्यू। अब देखिए नंबर टू है आपका C O M E come. Come means आना, और कम का उल्टा क्या हो जाएगा, अपोजिट क्या हो जाएगा? Go. G O go. Go means जाना, और कम का गो, गो का कम। ठीक है। नंबर थ्री है आपका S L O W slow. Slow means धीरे। स्लो का अपोजिट क्या हो जाएगा? फास्ट। क्या होगा? Fast. F A S T fast. जैसे आप लोग स्टोरी सुने हो ना, वो खरगोश और कछुए की, तो क्या होता है, खरगोश तेज दौड़ता है और कछुआ धीरे धीरे, तो वो स्लो होता है, कछुआ एकदम धीरे धीरे चलता है। ठीक है, तो स्लो का क्या हो जाएगा? फास्ट। अब देखिए नेक्स्ट है नंबर फोर। नंबर फोर में है I N इन। इन मतलब क्या होता है? इन मतलब अंदर और आउट मतलब बाहर। तो इन का अपोजिट क्या हो जाएगा? O U T out. In means जैसे आप लोग अपने शर्ट या टी शर्ट को इन करते हो, अंदर करके पहनते हो तो उसको बोलते हैं इन। और आउट मीन्स क्या होता है? इन मतलब अंदर, आउट मीन्स बाहर। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है आपका number five, E A S T, east. East का अपोजिट क्या हो जाएगा? West. W E S T, west. East जिधर से, ईस्ट मीन्स होता होता है पूरब, वेस्ट मीन्स पश्चिम। ईस्ट जिधर से आप लोग सुबह देखते हो सूरज जिधर से निकलता है उसको क्या बोलते हैं? ईस्ट। और जिधर सूरज डूब जाता है उसको क्या बोलते हैं? वेस्ट। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है आपका number six, H A P P Y, happy. Happy means खुश। हैप्पी का अपोजिट क्या हो जाएगा? Sad. S A D, sad. Sad means उदास। ठीक है, जैसे आपके पास जब कोई खिलौना होता है तो वो टूट जाता है तो आप सैड हो जाते हो, उदास हो जाते हो। और जब जब आपके लिए पापा एक न्यू खिलौना लेकर लेकर आ जाते हैं, टॉय लेकर आ जाते हैं, तो आप हैप्पी हो जाते हो, खुश हो जाते हो। ठीक है, तो हैप्पी का क्या हो जाएगा? सैड। ठीक है, अब देखिए नंबर सेवन है G O O D, good. Good का अपोजिट क्या हो जाएगा? बैड। गुड का क्या होगा? Bad. B A D, bad. Good means अच्छा, बैड मीन्स बैड मीन्स बुरा। जैसे आप लोग को कोई भी बोलता है जब आप लोग अच्छा काम करते हो तो गुड गर्ल या गुड बॉय, और जो गलत काम करता है उसको क्या बोलते हैं? बैड बॉय बॉय है या बैड गर्ल है। तो इसलिए गुड का अपोजिट क्या हो जाएगा? बैड। अब है नंबर एट। नंबर एट में है H O T, hot. Hot means गरम। चाय, दूध, कॉफ़ी, ये सब क्या होता है? हॉट होता है, गरम होता है। और हॉट का अपोजिट क्या हो जाएगा? कोल्ड। क्या हो जाएगा? Cold. C O L D, cold. Cold क्या होता है? आइसक्रीम। ठीक है, और भी बहुत चीज़ होते हैं कोल्ड, ठंडा। हॉट मीन्स गरम, कोल्ड मीन्स ठंडा। अब देखिए नेक्स्ट है आपका number nine, S M A L L, small. Small means छोटा और बिग मीन्स बड़ा। B I G big. Big means बड़ा। जैसे आपकी जब नई पेंसिल होती है तो वो बिग होती है, बिग होता है पेंसिल, बड़ा होता है। और जब वो बहुत दिन हम लोग यूज़ करते करते हैं, यूज़ करते जाते हैं तो क्या हो जाता है, वो स्मॉल होते जाता है, छोटा होते जाता है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है आपका number ten, W E T wet. Wet means क्या होता है? वेट मीन्स होता है गीला। जैसे आप लोग जब पढ़ाई करते हो, कभी-कभी आपके कॉपी पे पानी आ जाता है, गिर जाता है कॉपी पे पानी, तो वो क्या हो जाता है, वेट, गीला हो जाता है। और जब फैन में या धूप में हम लोग रख देते हैं तो वो सूख जाता है, ड्राई हो जाता है। तो वेट का अपोजिट क्या हो जाएगा, D R Y dry. Wet का अपोजिट ड्राई। वेट मीन्स गीला, ड्राई मीन्स सूखा। तो अब देखिए एक बार मैं आप लोगों को पढ़ के सुना देती हूँ। नंबर वन में है न्यू, न्यू का क्या होगा, old. Come go, slow fast, in out, east west, happy sad, good bad, hot cold, small big, wet dry. ठीक है, तो आप लोग अपने इंग्लिश की कॉपी में अपोजिट वर्ड्स को राइट कीजिएगा एंड लर्न कीजिएगा। Thank you.